KumarAmbuj-ji की कहानी Maa Rasoi Mein Rehati Hai। रात करीब तीन बजे मेरी नींद खुली। कुछ खटर पटर की आवाज़ आई। जाकर देखा तो माँ रसोई में कोई बर्तन निकाल रही थी। मुझे देखकर वह चौंक गई। फिर हंसकर कहने लगी, अभी सुबह होने में देर है, तुम सो जाओ। उसकी दंत पंक्ति बहुत लुभावनी थी। मैंने अपनी अलसाई हालत में पूछा, तुम इतनी रात में क्या कर रही हो? क्या सोई नहीं? अरे सोई क्यों नहीं, अभी तो उठी हूँ। तुम रात में ग्यारह बजे तक तो जाग रही थी, मैंने कुछ अचरज से कहा। हाँ तो क्या हुआ, मैं इतना ही सोती हूँ, तुम जाकर सो जाओ। कुछ दिनों बाद मैं एकाएक रात में एक डेढ़ बजे उठ बैठा। कोई सपना टूटा था या कहीं से कोई आवाज़ आई थी। थोड़ी देर में लगा कि रसोई में कोई है। लाइट जल रही थी। जाकर देखा माँ स्टूल पर बैठकर अखबार पढ़ रही थी। मुझे देखकर कुछ घबरा गई, लेकिन तुरंत ही संयत होकर पूछने लगी, पानी पीना है? और जवाब का इंतज़ार किए बिना ही उलीचना देकर गिलास में पानी डालने लगी। पानी पीकर मैंने पूछा, माँ तुम अभी तक सोई क्यों नहीं? बस नींद नहीं आ रही थी तो यहाँ बैठकर अखबार पढ़ने लगी, सो जाऊंगी। यह कोई बात हुई? जब देखो तब आधी रात में भी किचन में बैठी रहती हो। क्यों, क्या रसोई घर में नहीं बैठा जा सकता? मुझे यहीं बैठना अच्छा लगता है। ठीक है, मैंने हार कर कहा, चलो अब सो जाओ। तुम जाकर सो, मैं यह आखिरी पेज पढ़ कर आती हूँ। फिर ऐसा अनेक बार हुआ। जब कभी रात में मेरी नींद खुलती, बारह बजे, दो बजे, चार बजे या सुबह सुबह पाँच बजे, वह मुझे किचन में मिलती।
कभी कहती, दही जमाने के लिए दूध रखना भूल गई थी, अभी पाँच मिनट में सोने जा रही हूँ। कभी बताती कि अरे ध्यान आया कि घर में सब्जी नहीं है, सुबह के लिए चने भिगो रही हूँ। या यह कि आटा फ्रिज में रखना भूल गई थी। एक रात देखा कि बारह बजे रसोई की दीवार पर लगे कैलेंडर पर दूध का हिसाब लिख रही थी। पूछने पर जवाब दिया कि रोज़ लिखती हूँ कितना दूध लिया, आज भूल गई थी, अभी याद आया तो लिख रही हूँ। कभी गुस्सा जताती, मैं जैसे ही रात में किसी काम से उठती हूँ तो पीछे पीछे चला आता है। यह तो अक्सर ही कहती थी कि बस पानी पीने के लिए उठी थी, ठंडी हवा आ रही थी तो यहाँ खिड़की के पास खड़ी हो गई। रसोई में दक्षिण दिशा की तरफ एक छोटी सी खिड़की थी। एक बार मैं घबरा ही गया। रात कोई दो ढाई बजे का वक्त होगा। माँ अपने कमरे में नहीं थी। केवल पिताजी चित पड़े हुए खर्राटे ले रहे थे। बाथरूम में भी नहीं थी। किचन में और बैठक में अंधेरा था। बाहर का दरवाज़ा अंदर से बंद था। मैं चिल्लाया, माँ कहाँ हो तुम? माँ किचन के अंधेरे में से बाहर निकलकर आई। क्यों, क्या बात है? इतनी जोर से आवाज़ क्यों दे रहे हो? मैं डर गई। जरा धीरे बोलो, सब लोग जाग जाएँगे। ओफो माँ, डर तो मैं गया था कि तुम न जाने कहाँ चली गई। मैं कहाँ जाऊँगी, यहीं रसोई में थी। मैंने सब जगह देख लिया था, रसोई में घुप अंधेरा था। तुम्हें लगता होगा अंधेरा, मुझे सब दिखता है। मैं पानी पीने आई थी, खिड़की से बाहर देखने लगी, आज शायद सप्तमी है। मुझे गुस्सा आया, लेकिन मैं क्या कर सकता था, जाकर सो गया। बाहर से लौट कर आओ तो अक्सर माँ ही दरवाज़ा खोलने आती, लेकिन सीधे रसोई में से आना और वापस रसोई में चले जाना। कभी अचानक उमग कर कहती, तू अच्छा आ गया, जरा स्टूल पर चढ़कर पापड़ का डिब्बा उठा दे।
उसके सारे काम रसोई से संबंधित होते हैं और उसके अपने सभी काम भी रसोई में ही संपन्न होते हैं। ब्लाउज के हुक टांकने से लेकर गेहूँ फटकने तक के सारे काम। साल में एकाध बार मौसी या बुआ को पत्र लिखती है तो वहीं रसोई में बैठकर, गोद में कोई किताब रखकर कॉपी के पन्ने पर। बगल की चाची जी या पड़ोस की लड़कियाँ अक्सर ही घर में आती हैं। उन्हें भी वह रसोई में ही बैठाती हैं। एक छोटी सी चटाई है जो कभी टूटती फटती ही नहीं है। चाची जी अलका या मधु कई बार माँ से कह चुकी हैं कि माँ की रसोई बहुत अच्छी है, मोहल्ले भर में सबको खबर है। करीने से जमी हुई और साफ सुथरी। माँ फुर्सत में कभी अकेली बैठी दिखेगी भी तो अपने प्रिय एक फुट ऊँचे स्टूल पर, वहीं रसोई में। यह स्टूल मेरे जन्म से भी पहले का है। या फिर थोड़ी देर के लिए खिड़की पर खड़ी दिखेगी, कहीं खोई हुई, खिड़की के पार न जाने क्या देखती हुई। मुझे लगता है दक्षिण दिशा का पूरा आकाश उसे पता है। उधर कितने तारे हैं, कौन से नक्षत्र, कितने ग्रह, सूरज वहाँ से किस मौसम में कब गुजरता है और चाँद कितनी कलाओं में खिलता है, उसे मालूम है। उस दिशा के आसमान के रंग और बादलों के रूप वह सब जानती है। हवा से, आकाश से मौसम का अंदाज़ा लगा सकती है। या क्या पता वह यह सब देखती ही न हो, केवल दूर दिखते उन तीन चार पेड़ों की पत्तियों को देखती हो, या फिर सिर्फ सांस लेने के लिए ही खड़ी होती हो। उससे उसके बारे में कोई बात मालूम करना हमेशा कठिन होता है। वह बहला सकती है और इस तरह कि आपको लगेगा नहीं कि बहला रही है। उसे रसोई से बाहर बुलाने की कवायद अक्सर ही बेकार जाती है। आवाज़ लगाकर पूछो कि बेल्ट, मोज़े या घड़ी कहाँ है, इस उम्मीद में कि वह इसी बहाने इधर आएगी, लेकिन लेकिन वह रसोई से ही हर चीज़ बता देगी। बीच के दराज में पीछे की तरफ देखो, या कहेगी तकिए के नीचे या उधर दरवाजे के पीछे की कील पर। उसकी पसंद का कोई गाना रेडियो पर आ रहा होगा तो वहीं से कहेगी, रेडियो की आवाज़ थोड़ा तेज़ करो, यहाँ रसोई तक आवाज़ नहीं आ रही है।
छुट्टी का दिन था। मैं दोपहर डेढ़ बजे खाना खाकर सोने चला गया। छोटा भाई क्रिकेट का मैच खेलने गया था। साढ़े तीन बजे सोकर उठा तो देखा देखा माँ किचन में बैठी चावल बीन रही थी। मैं उसके गले से लिपट गया और लाड में भर कर कहने लगा, यह क्या, दिन रात काम ही काम, कुछ न कुछ करते रहना। कभी आटा छान रही हो, कभी पानी, कभी दूध, कभी यह गरम कर रही हो, कभी उसे ठंडा कर रही हो, कभी बीनती हो, कभी फटकती हो। कुछ काम नहीं रहता तो नारियल कसने लगती हो या मसालों के डिब्बे बदलती रहोगी। पकाना बघारना तो करती ही हो, सब्जी काट कर ढेर लगा देती हो, अब ये चावल लेकर बैठ गई हो। अखबार पढ़ने, चिट्ठी लिखने तक का काम यहीं बैठकर करती हो। मुझे यह सब अच्छा नहीं लगता। बाई बर्तन मांजती है तब भी तुम यहीं किचन में रही हो। अपने कमरे में जाकर आराम क्यों नहीं करती? वह कहने को तुम्हारा और पिताजी का कमरा है, लेकिन उसमें तुम कभी नहीं रहती। बैठक में ही आराम कर लिया करो। देख, तू कुछ नहीं समझेगा। ये सारे काम पहले से करके रखने पड़ते हैं। एकदम से कोई दाल चावल सब्जी कैसे बना देगा? जब भूख लगती है तो एकदम से लगती है। बाई से मैं बातें कर लेती हूँ, उसको कुछ बचा कुछा देती हूँ, कभी उसे चाय भी बनानी पड़ती है। ये थोड़े बहुत काम करने ही पड़ते हैं, कौन करेगा इन्हें? और फिर मैं सोती तो हमारे कमरे में ही हूँ। बैठक में बैठना लेटना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं। इतना आना जाना होता है कि वहाँ दो मिनट भी आराम नहीं किया जा सकता। मेरा काम रसोई में ही चल जाता है। यहाँ मुझे शांति रहती है। मेरे सिर पर हाथ फेरते हुए, बालों को सहलाते दुलाते हुए उसने जवाब दिया। इस उम्र में भी उसके केश काले और लंबे हैं। वह इस तरह बात करेगी कि जैसे मैं चार पाँच साल का बच्चा हूँ और कुछ समझने लायक नहीं हूँ। हर एक जिरह के बाद मुझे भी लगता है कि वाकई मैं उसके आगे ना समझ हूँ। एक दिन शाम को देखा कि स्टूल दीवार से सटा है। माँ स्टूल पर बैठी है, उसकी गोद में थाली है जिसमें आधी लौकी छिली हुई रखी है और वहीं चाकू पड़ा है। माँ का सिर कुछ पीछे होकर दीवार से लग गया है और माँ माँ सो रही है।
उसके चेहरे पर विश्रांति थी और वह गहरी साँसें ले रही थी। मैं कुछ देर खड़ा सोचता रहा कि माँ को जगाऊं या नहीं। पलट कर जाने ही वाला था कि माँ ने एकदम से आँखें खोल ली और पूछने लगी, क्यों, क्या चाहिए? मैंने माँ को गौर से देखते हुए कहा, माँ, तुम इतना थक जाती हो, लेकिन यहीं रसोई में बनी रहती हो। उधर अपने कमरे में बिस्तर पर कुछ देर आराम क्यों नहीं करती? देखो तुम अभी अभी यहाँ थक कर सो गई थी। नहीं, मैं सोई नहीं थी। मुझे कभी कभी दीवार से सिर टिकाकर आँख बंद करना अच्छा लगता है। मैं बिल्कुल नहीं थकी हूँ। क्या चाहिए तुझे? आजकल स्त्रियाँ क्या क्या काम नहीं करती। तुम कभी कभार बाहर भी घूम आया करो। यहाँ इस पिंजरे में क्यों बंद रहती हो? मैंने बिल बिलाकर कहा। मैं घूम आती हूँ तो ध्यान नहीं देता, सब जगह जाती हूँ। उधर उधर बाहर बगीचे में भी। तुम लोग जब घर में नहीं होते, मैं बहुत घूमती फिरती हूँ। कई बार गई हूँ दूर दूर तक। उसकी आवाज़ जैसे रसोई के कोने में रखी गेहूँ की टंकी में से आ रही थी। मुझे उसकी बात कुछ समझ में नहीं आई, कुछ नहीं आई। फिर वह हंसकर कहने लगी, शुरू में बेचैनी होती थी, मगर अब अब मुझे घर का काम करना ही अच्छा लगता है। घर में ही इतना घूमना फिरना हो जाता है कि कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं लगती। कहते हैं कि मैं अपनी माँ पर गई हूँ, उसे भी यही सब अच्छा लगता था। तुम्हारी बेटी होती तो तुम उसे भी अपने जैसा ही बना देती। सबको सब मिलकर बनाते हैं, हम सब। बेटियाँ भी इसी तरह बन जाती हैं। लेकिन आज के ज़माने में क्या कह सकते हैं? शायद शायद वह कुछ अलग होती, कुछ अलग बन जाती। वह खुश थी या उदास या नाराज़, कुछ पता नहीं चला। मैं चुपचाप अपने कमरे में चला गया। थोड़ी देर बाद किचन के सामने से गुजरा। देखा कि माँ किचन के प्लेटफॉर्म पर चढ़ी हुई है और टांड पर से कोई डिब्बा उठाने की कोशिश कर रही है।
माँ, हद करती हो तुम। मैं घर में हूँ ना, मुझसे कहो, क्या उठाना है? मैं चिल्लाया। दिन भर में कई बार चीज़ें उठानी रखनी पड़ती हैं, तुझसे कहाँ तक कहूँ? फिर वह प्लेटफॉर्म से ज़मीन पर लगभग कूद ही गई और एकदम दर्द से अपने बाएँ पैर की एड़ी पकड़कर कराहने लगी। मैंने उसे संभाल कर वहीं स्टूल पर बैठाया। बोली, लगता है एड़ी में मोच आ गई। हाँ, इस तरह कूदोगी तो और क्या होगा? मैं उतार देता ना। थोड़ी सी मोच होगी, पाँव मुड़ गया, होता रहता है। चल उधर से मसालेदानी उठाकर मुझे दे। फिर वह वहीं स्टूल पर बैठकर हल्दी की पुलटिस तैयार करने लगी। उसी रात बीच में जब मेरी नींद खुली तो मैंने दूर से ही देखा कि खिड़की से रसोई में चांदनी आ रही थी और उस दूधिया रोशनी में माँ खिड़की पर खड़ी थी, एकदम सीधी, तनी हुई। उसके पाँव में किसी मोच या चोट का असर नहीं था। वह खिड़की के पार देख रही थी, शायद चाँद, शायद पेड़, शायद कुछ नहीं। फिर वह धीरे से मुड़ी और स्टूल पर बैठ गई। उसने दीवार से सिर टिका लिया और आँखें आँखें बंद कर लीं।